क्या आप जानते हैं कहा है ऐसा मंदर जो बताता है मांसूर इस मंदर में पता लग जाता है कि कब और कितनी बारिश होगी आज हम आपको इस मंदर के सभी रहसे बताएंगे उससे पहले है प्रभू जो इस वीडियो को लाइक करके कमेंट में हर हर महादेव लिखकर हमें सब्सक्राइब करेगा उसकी हर एक इच्छा पूरी हो ऐसी कृपा करना कहा जाता है कि मंदर का इतिहास 5000 साल पुराना है यहां मंदर में भगवान जगनात बल्दाओं और बहन सुभधरा के साथ विराजमान है इस मंदर में मांसून आने से ठीक 15 दिन पहले मंदर की छट से पानी तपकने लगता है किसी से आसपास के लोगों को बारिश के आने का अंदाजा हो जाता है स्थानिय निवासी बताते हैं कि सानों से वह मंदर की छट से तपकने वाली बूंदों से ही मानसून के आने का पता करते हैं कहते हैं कि इस मंदर की छट से तपकने वाली बूंदों के हिसाब से ही बारिश भी होती है यदि बूंदे कम गिरी तो यहां माना जाता है बारिश भी कम होगी इसके उलट अगर ज्यादा तेज और देर तक बूंदे गिरी तो यहां माना जाता है कि बारिश भी खूब होगी बताते हैं कई बार वग्यानिक और पुरातत्थ विशेशग्यों ने मंदर से गिरने वाली बूंदों की परताल की लेकिन सदियां बीट गई है इस रहस्य को आज तक किसी को नहीं पता चल सका कि आखिर मंदर की छट से तपकने वाली बूंदों का राज क्या है यहां मंदर कानपुर जिले की घाटपुर तहसीर के बहता गाव में स्थित है अगर आपको इस तरीके के रहस्मई तत्थियों के बारे में जानना अच्छा लगता है तो आप इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा अपने दोस्तों वपरिवार्जनों को शेर करें